अस्सलाम दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं, हाल ही में तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मौजूदा राशन कार्ड में अफराद ख़ानदान का नाम ऐड करने और पुराने नामों का करेक्शन करने की सहूलत फराहम की जा रही है और ये काम तेलंगाना रियासत के हर ज़िले में मौजूद मी सेवा सेंटर पर अंजाम दिया जा रहा है। लेकिन बावजूद इसके कई सारे लोग ऐसे भी मौजूद हैं जो राशन कार्ड की न्यूज़ को फेक न्यूज़ बता रहे हैं। तो उन तमाम मेरे भाइयों से अदबन गुजारिश है कि आप अपने नज़दीकी मी सेवा सेंटर जाके इस न्यूज़ को आप कन्फर्म कर सकते हैं, क्योंकि कई सारे मी सेवा सेंटर्स में राशन कार्ड में नाम ऐड करने का काम अंजाम दिया जा रहा है। और स्क्रीन पर नज़र आ रही इस न्यूज़ आर्टिकल में भी आप देख सकते हैं कि हुकूमत की जानिब से ऑफिशियली तौर पर राशन कार्ड में अपने अफराद ख़ानदान का नाम ऐड करने और पुराने नामों की करेक्शन करने की सहूलत फराहम की जा रही है। दोस्तों, मी सेवा सेंटर जाके राशन कार्ड में नाम ऐड कराने के लिए आपको सिर्फ दो डॉक्यूमेंट्स और एक फॉर्म की ज़रूरत होगी। पहला डॉक्यूमेंट्स आपके राशन कार्ड का ज़ीरॉक्स होगा और दूसरा डॉक्यूमेंट्स उन अफराद ख़ानदान के आधार कार्ड का ज़ीरॉक्स होगा जिसके नाम आप राशन कार्ड में ऐड करवाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपके मौजूदा राशन कार्ड में अपने अफराद ख़ानदान के दो लोगों के नाम ऐड करवाना चाहते हैं तो राशन कार्ड की ज़ीरॉक्स के साथ साथ उन दोनों अफराद ख़ानदान का आधार कार्ड का ज़ीरॉक्स भी होना कंपलसरी होगा। तो दोस्तों, अब ये बात रही डॉक्यूमेंट्स के ताल्लुक से। तो अब बात करते हैं राशन कार्ड के फॉर्म के बारे में। तो दोस्तों, स्क्रीन पर नज़र आ रहा है फॉर्म राशन कार्ड में नाम ऐड करने या नाम करेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इस फॉर्म की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि इस फॉर्म को किस तरह से फिलअप करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एफ एस सी नंबर यानी फूड सिक्योरिटी कार्ड नंबर पूछ रहा है, तो आपका राशन कार्ड का जो भी नंबर है यहाँ पर ऐड कर दीजिए। सेकंड ऑप्शन पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, address change, member details modification and members addition. तो अगर आप मौजूदा राशन कार्ड में मौजूद नामों का करेक्शन कराना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए। फिर अपने अफराद खानदान का नाम ऐड कराना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक कर दीजिए। उसके बाद आइए यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में, यहाँ पर दिख रहा है एप्लीकेंट डिटेल्स। यहाँ पर भी आपको तीन ऑप्शंस पूछ रहा है, डिस्ट्रिक्ट, मंडल, विलेज या वार्ड। तो आपका इलाका जिससे ताल्लुक़ रखता है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखिए यहाँ पर, आपका मंडल का नाम, आपका विलेज या वार्ड जो भी है यहाँ पर उसका नाम लिखिए। उसके बाद चौथे ऑप्शन पर आइए, यहाँ पर पूछ रहा है आपको एफ एस सी इन्फॉर्मेशन यानी फूड सिक्योरिटी कार्ड इन्फॉर्मेशन। इस ऑप्शन में आपके मौजूदा राशन कार्ड का जो एड्रेस है आपको सिर्फ वही एड्रेस यहाँ पर फिलअप करना है। यहाँ पर एस के एस फॉर्म दिख रहा है, इसको आप छोड़ दीजिए, इसमें फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपका हाउस नंबर, यहाँ पर आपका लैंडमार्क, लोकेलिटी जो भी है, कॉलोनी का नाम वो लिखिए। यहाँ पर आपका रिलीजन जो भी है, इस्लाम, हिंदू, सिख जो भी है यहाँ पर लिखिए। और सोशल स्टेटस क्या है, जनरल है, बी सी है, एस टी एस सी है, कौन सी कैटेगरी है यहाँ पर टिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपके फादर या आपके सरपरस्त जो भी है उनका नाम यहाँ पर ऐड कीजिए। उसके बाद सेकंड पेज पे आइए। सेकंड पेज पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख रहा है फॉर मेंबर डिटेल्स मॉडिफिकेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका नाम राशन कार्ड में गलत है तो उसका नाम यहाँ पर ऐड कीजिए करेक्शन के साथ। उसके बाद उनकी एज, उनका जेंडर और सरपरस्त के साथ उनका क्या ताल्लुक़ है, क्या रिलेशनशिप है, बेटा है, बेटी है या फिर वाइफ है, उसकी डिटेल्स यहाँ पर लिखिए। चलते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ, फॉर मेंबर एडिशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं।
यहाँ पर आप राशन कार्ड में जिसका भी नाम ऐड करवाना चाहते हैं उसका आधार नंबर, उसका ई I D यानी इन्वायरमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर, उसके बाद उनका नाम, S R D H status यानी स्टेट रेजिडेंशियल डेटा हब, यानी जिसका नाम आप ऐड कर रहे हैं यहाँ पर मेंशन करना होगा कि वो लोकल है या नॉन लोकल है। और जिस अफराद ख़ानदान का नाम आप राशन कार्ड में ऐड करने जा रहे हैं उसका नाम यहाँ पर उसी तरह से लिखिए जिस तरह से आधार कार्ड में मौजूद है। और आधार कार्ड के हिसाब से ही यहाँ पर उनकी उम्र यानी उनकी एज कितनी है वो यहाँ पर लिखिए। उसके बाद उनका जेंडर, वो मेल है या फीमेल है, वो यहाँ पर मेंशन कीजिए। बाद आखिर में आप अपनी सिग्नेचर करके राशन कार्ड का ज़ीरोक्स और आधार कार्ड का ज़ीरोक्स, ये दो ज़ीरोक्स अटैच करके इस फॉर्म के साथ मी सेवा में सबमिट कर दीजिए। इंशाल्लाह आपका काम ज़रूर हो जाएगा। दोस्तों, हमारी लास्ट वीडियो में हमने कुछ ऐसे भी कमेंट्स देखे हैं जिससे आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे कौम कितनी बड़ी गफलत में है और कितनी लापरवाही में अपनी ज़िंदगी गुजार रही है, क्योंकि उनके अफराद ख़ानदान में बच्चों की उम्र पाँच साल से ज़्यादा हो जाने के बावजूद भी उन लोगों ने अपने बच्चों का आधार कार्ड अभी तक नहीं बनाया है। जबकि हुकूमत की जानिब से इस बात की शर्त रखी गई है कि मौजूदा राशन कार्ड में अपने अफराद ख़ानदान का नाम ऐड करने के लिए उस अफराद ख़ानदान का आधार कार्ड होना लाजमी है। और यहाँ पर हम हुकूमत को बिल्कुल भी कसूरवार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि ये सरासर गलती उन लोगों की है जिन्होंने अब तक अपने बच्चों का आधार कार्ड नहीं बनाया है। तो लिहाजा तमाम हज़रत से अदबन गुजारिश है कि जिन्होंने अपने अफराद ख़ानदान का अभी तक आधार कार्ड नहीं बनाया है वो पहली फुर्सत में आधार कार्ड के लिए अप्लाई करें। वैसे तो हुकूमत की जानिब से राशन कार्ड में नाम ऐड करने की आखिरी तारीख का ऐलान फ़िलहाल नहीं किया गया है, लेकिन कभी भी हुकूमत की जानिब से इसके लिए गाइडलाइंस जारी की जा सकती है। तो लिहाजा आप आधार कार्ड के लिए पहली फुर्सत में ज़रूर अप्लाई करें। दोस्तों, और इसी तरह के लेटेस्ट एंड मजीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त, अहबाब और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। और जिन हज़रात ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका तहे दिल से शुक्रिया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।